नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप पीछे देख रहे हैं, यह जो वीडियो है ये बेसिकली इतिहास व्याख्याता, स्कूल व्याख्याता इतिहास विषय के टेस्ट सीरीज़ को लेके है। यह TEST SERIES 2.0 है, अर्थात पहले हमने अक्टूबर 2023 में स्टार्ट करी थी और सितंबर 2024 में वो टेस्ट सीरीज़ कंप्लीट हो चुकी। हज़ारों बच्चों ने भाग लिया उसमें और बढ़िया तरीके से पूरी हुई। अभी हमने सेकंड TEST SERIES बच्चों की डिमांड पे स्टार्ट करने का निर्णय लिया है और यह सेकंड पेपर History की है ये, जिसमें केवल History के प्रश्न रहेंगे और कोई भाग नहीं रहेगा उसमें। यह ऑनलाइन भी है और ऑफलाइन भी है, ठीक है। इस TEST SERIES से जा रहे, जुड़े हुए आपके जितने भी प्रश्न हैं उनका मैं समाधान करने की कोशिश करूंगा। आप इसको पूरा सुनना, आपको TEST SERIES की कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी। ध्यान रहे, ये इस बार ऑफलाइन सेंटर भी हमने चार तय किए हैं इस बार, कौन-कौन से हैं, कैसे हैं, देखना आप, ठीक है। सबसे पहला प्रश्न आपका ये रहेगा कि TEST SERIES सर कब होगी, तो मैं आपको बता दूं इसका जो फर्स्ट टेस्ट है वो 10 नवंबर को है, 10 नवंबर 2024 को, ठीक है। फिर हर सप्ताह टेस्ट होगा और 18 मई 2025 तक ये TEST SERIES चलेगी, ठीक है। 18 मई 2025 तक ये टेस्ट चलेगी, सीरीज चलेगी। यह टेस्ट जो है साप्ताहिक होगा, हर वीक होगा। परंतु एक चीज़ हमने और भी करी है, जो बड़े पेपर हैं लास्ट में, जो तीन बड़े पेपर हैं कंप्लीट सिलेबस को लिए हुए, वो दो दो सप्ताह बाद होंगे, क्योंकि उसके सिलेबस को रिवाइज करने में काफ़ी टाइम लग जाता है। पिछली बार हमने सात दिन का टाइम रखा था, परंतु सात दिन के अंदर वो रिवीजन ठीक से हो नहीं पाता पूरे सिलेबस का। तो हमने इस बार क्या किया है कि पीछे के जो बड़े तीन टेस्ट हैं उनमें चौदह चौदह दिन का गैप रखा है, अर्थात दो दो सप्ताह के बाद में एक टेस्ट लेने का निर्णय किया है। तो पहला प्रश्न आपका क्लियर हो गया कि 10 नवंबर 2024 से 18 मई 2025 तक ये TEST SERIES चलेगी। हमने प्रयास किया है कि इस TEST SERIES के माध्यम से आपका पांच बार कम से कम रिवीजन हो जाए, ठीक है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि इसकी रजिस्ट्रेशन जो है वो आज से शुरू है। आज भी आप ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों माध्यम से कर सकते हैं। ऑनलाइन अपना History Point एप्लीकेशन है, इसी के ऊपर चल रहा है। ऑफलाइन की भी मैं आगे आपको जानकारी देता हूँ, ठीक है। टेस्ट कितने होंगे और कुल कितने प्रश्न रहेंगे, तो टेस्ट बेसिकली 20 तो है unit test, topic test sorry, और प्रत्येक टेस्ट पेपर में 100 प्रश्न रहेंगे, ठीक है। और इसके अलावा पांच है यूनिट टेस्ट। यूनिट का मतलब क्या हुआ, जैसे एक भारत के प्राचीन भारत का टेस्ट, एक मध्यकाल का टेस्ट, एक आधुनिक का टेस्ट, एक वर्ल्ड का टेस्ट, एक आपके राजस्थान का टेस्ट। और यूनिट वार जो टेस्ट है इसमें भी आपके प्रश्नों की संख्या जो है वो आपके सौ या डेढ़ सौ के हिसाब से हम रखेंगे। और तीन पेपर है बड़े, जिनमें डेढ़ सौ डेढ़ सौ प्रश्न होंगे। कुल मिला के सारे पेपर में बत्तीस सौ प्लस प्रश्न है वो बैठ रहे हैं, ठीक है। तो कितने टेस्ट होंगे? अट्ठाईस टेस्ट होंगे। प्रश्न कितने होंगे इनमें से टोटल? तो मिनिमम जो पेपर है वो सौ प्रश्नों का रहेगा और जो आपके यूनिट टेस्ट हैं जो बड़ा टेस्ट है यूनिट, है ना, तो यूनिट टेस्ट में भी सौ की संख्या सौ रहेगी, बट ये है कि जो बड़े टेस्ट पेपर है, है ना, तो बड़े टेस्ट जो मेजर टेस्ट हैं उनमें 150 प्रश्न रहेंगे। और हालाँकि ये बाध्यता नहीं है, हम 100 के 110 भी कर सकते हैं, इससे कम नहीं करेंगे, ठीक है। तो कितने प्रश्न होंगे ये कवर हो गया। और टेस्ट का सोल्यूशन किस प्रकार दिया जाएगा, तो आपका क्या किया जाएगा, हर सेंटर का एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया जाएगा, उसमें आपको ऐड कर दिया जाएगा और जैसे ही पेपर होगा उसके ठीक अगले दिन उसकी सॉल्यूशन पीडीएफ जो है, जिसमें डिटेल से कंप्लीट आपके हर प्रश्न के नीचे व्याख्या सहित हल उपलब्ध है, वो करवाया जाएगा, ठीक है। तो सोल्यूशन और आंसर की, जैसे मान लो संडे को टेस्ट है तो मंडे के दिन आपके पूरा कंप्लीट डिटेल उसमें अपलोड कर दी जाएगी आपको व्हाट्सएप ग्रुप पे। आप उस पीडीएफ को प्रिंट भी करवा सकते हैं, आप उस पीडीएफ का अच्छे से अध्ययन करके अपनी सामग्री में भी कोई नई बात मिलती है तो ऐड कर सकते हैं। सवाल कहाँ से पूछे जाएँगे तो मैं आपको बता देता हूँ। आप मटेरियल को लेके फ्री हैं, आपको जो अच्छा लगे उस कंटेंट पढ़िए। आप नोट्स पढ़ रहे हैं तो नोट्स पढ़िए, आप बुक्स पढ़ रहे हैं तो बुक्स पढ़िए, जिस भी कोचिंग में पढ़ रहे हैं वहाँ पढ़िए, हमें कोई इश्यू नहीं है। हमारे जो प्रश्न हैं, हमने कोशिश ये करी है कि बीस, दस से बीस परसेंट सवाल हमने एनसीईआरटी से भी लिए हैं और इसके अलावा हमने आपके लगभग 40 से 50 परसेंट सवाल हमने नए बनाने की कोशिश की है, न्यू प्रश्न, क्योंकि आरपीएससी आजकल जो पैटर्न तय किया आरपीएससी ने, आरपीएससी नए प्रश्नों पे जोर दे रही है। पुराने प्रश्न जो पूछे गए रिपीटेड, उनकी संख्या आरपीएससी ने लगभग 50 परसेंट के आसपास रखी है, वो भी 40 परसेंट के आसपास। तो हमने कोशिश करी है कि 50 परसेंट नए प्रश्न हैं और 50 के आसपास हमने है वो पुराने रिपीटेड प्रश्नों को मिश्रित करके पूछा गया है, हूबहू नहीं, मिक्सर कर दिया, जैसे चार प्रश्नों को एक प्रश्न बना दिया वैसे किया है। और नए प्रश्न है वो ऑलमोस्ट 40 से 50 परसेंट हमने रखे बिल्कुल आरपीएससी के पैटर्न के अनुसार। इनमें हमने नौ नए प्रश्न जो है उनमें एनसीईआरटी को भी हमने शामिल किया है, साथ में बुक्स को भी, जितनी भी ऑथेंटिक्स बुक्स आती है उनको भी शामिल किया है, चाहे केसी श्रीवास्तव हो, चाहे अच्छी अच्छी जितनी भी किताबें मार्केट में हैं उन सबको शामिल करते हुए सवाल बनाए हैं। और फिर आपका जब पेपर हो जाएगा संडे को मॉर्निंग में 10 बजे, तो मंडे को टेस्ट पेपर, टेस्ट पेपर तो आपका मंडे को ही अपलोड कर दिया जाएगा। इसका सोल्यूशन जो है वो टेस्ट पेपर संडे को अपलोड कर दिया जाएगा, सोल्यूशन इसका मंडे को अपलोड कर दिया जाएगा, तो टेस्ट सोल्यूशन कर दिया जाएगा। इसके बाद में आपका प्रश्न रहता है कि ऑफलाइन सेंटर कहाँ कहाँ पे है। तो ऑफलाइन बाड़मेर में सक्सेस पॉइंट के अंदर ही अपने यहाँ पे महावीर नगर के अंदर है। जयपुर के अंदर संस्कृति इंटरनेशनल स्कूल है, छिपरा रोड पे रिद्धि सिद्धि सर्किल के पास में वहाँ पे है। सूरतगढ़ के अंदर एग्री हब जेट इंस्टीट्यूट है, बिश्नोई मंदिर के पीछे गुरु डीजे के पास सूरतगढ़ में है। और जोधपुर में द फ्यूचर प्लस क्लासेज है, समराथल टावर, मांझी का अत्था, पावटा, जोधपुर। ये चार सेंटर हमने रखे हैं। और आपको मैं बता दूँ, ऑफलाइन TEST SERIES के अभ्यर्थियों की मेरिट किस प्रकार निर्धारित होगी, तो इन चार सेंटर में जितने भी बच्चे अपीयर होंगे संडे के दिन, मंडे को उन सब की संयुक्त रूप से मेरिट निकलेगी। जैसे मान लो 1500 बच्चे रजिस्टर्ड हो गए, तो 1500 बच्चों ने जैसे पेपर दिया, तो 1500 बच्चों के जो भी मार्क्स आएंगे उस अनुसार चारों सेंटर की मेरिट लिस्ट एक इंटीग्रेटेड लिस्ट तैयार होगी। जैसे पहली रैंक, जैसे सूरतगढ़ का कोई बच्चा है तो पहले नंबर पे उसका नाम आएगा, दूसरा जैसे बाड़मेर का तो दूसरे नाम पे वो आएगा। इस हिसाब से हम करेंगे। पेपर बिल्कुल आरपीएससी की पैटर्न के तहत पैक करके वहाँ तक हमारे द्वारा पहुँचाया जाएगा और ओएमआर सीट अपने आप हम हमारी व्यवस्था में लाएंगे और चारों सेंटर की मेरिट लिस्ट है वो एक साथ जारी करेंगे। ठीक है, इससे क्या होता है कि एक व्यापक आंकलन हो जाता है स्टूडेंट को कि उसका लेवल कहाँ स्टैंड कर रहा है, उसको और कितनी मेहनत करने की आवश्यकता है। तो चार पांच सेंटर होंगे तो डेफिनेटली हम और भी आगे प्रयास कर रहे हैं। अगर कोई और सेंटर जुड़ा तो मैं मेरे Telegram पे इसकी सूचना दे दूंगा, क्योंकि 10 नवंबर अभी बहुत आगे है, एक महीना पड़ा है। तो अभी कोशिश कर रहे हैं कि एक आधा और सेंटर अगर आ, हमारे पास में रिसोर्सेज हुआ और मैनेज हुआ तो हम और कोशिश करेंगे। सीकर वगैरह का हम सोच रहे हैं। अभी चार सेंटर है वो फिक्स है। ठीक है, आगे क्या प्रश्न हो सकता है आपका, TEST SERIES का पैटर्न क्या होगा। पैटर्न में मैंने आपको कह दिया, बिल्कुल आरपीएससी का पैटर्न रखा जाएगा। इसमें हम 15 से 20 परसेंट प्रश्न टफ रखेंगे। देखो, ऐसा नहीं करेंगे कि 100 के 100 प्रश्न बहुत खतरनाक दे के आपका मॉरल डाउन करें, ऐसे काम नहीं करेंगे। और 15-20 परसेंट सवाल टफ रखेंगे, 40 परसेंट के आसपास हम थोड़े मध्यम स्तर के रखेंगे, जिसकी बहुत अच्छी तैयारी है वो बच्चे आराम से कर लेंगे। टफ में आपको सोचने के लिए मजबूर होना पड़ेगा। और इसके अलावा 30-40 परसेंट सवाल है वो सिंपल भी रखेंगे। ये एग्ज़ाम का मनोविज्ञान है और इसके अनुसार ही हम चलेंगे। आरपीएससी ऐसा ही करती है। अगर हम सौ के सौ परसेंट परसेंट टफ दे दिए, बहुत ज़्यादा खोज खोज के निकाले, तो आपके पचास परसेंट भी नंबर नहीं आएंगे और आपको टेंशन हो जाएगी, बच्चा तनाव में आ जाएगा कि इतना पढ़ रहा हूँ उसके बाद भी नंबर नहीं आ रहे हैं। तो कई बार बच्चे टेस्ट ही छोड़ भी देते हैं। तो ऐसा काम हम बिल्कुल नहीं करेंगे। और बिल्कुल सरल दे दिया तो आपके बहुत अधिक मार्क्स आ जाएंगे, तब आप एक गलत फहमी में आ जाओगे कि मेरे तो इतने सारे नंबर आ रहे हैं, ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। ऐसी गलती भी हम नहीं करेंगे। हम एग्ज़ाम की जो साइकोलॉजी है उसको समझते हुए पेपर को सेट कर रहे हैं, ताकि एक अच्छे पढ़ने वाले का स्कोर अच्छा हो जाए, इतना भी ज़्यादा नहीं हो कि वो गुरूर में आ जाए और इतना भी कम नहीं हो कि वो आपके हतोत्साहित हो जाए। ऐसा पैटर्न रखा जाएगा।
TEST SERIES ज्वाइन करें या नहीं करें, तो इसमें मैं आपको बता देता हूँ कि TEST SERIES केवल एक नियमितता बनाए रखने और अपने तैयारी का आकलन करने के लिए होती है, ठीक है। अगर आपने सिलेबस एक दो बार पढ़ लिया है या आप सिलेबस का मोटा-मोटा भाग पढ़ चुके हैं, एक बार भी पढ़ चुके हैं, या आपकी नियमितता नहीं बन रही है, तो मुझे लगता है कि आपको ज्वाइन करनी चाहिए, ताकि आप है वो साप्ताहिक टेस्ट देते रहोगे, थोड़ा सा मोमेंटम मिलता रहेगा, थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता रहेगा और साथ-साथ में आपको आंकलन होता रहेगा कि आपकी तैयारी, चूँकि चार सेंटर है बड़े-बड़े, तो आपको पता है कि इनमें काफ़ी सारे बच्चे होंगे, तो इनमें से आपकी रैंक वगैरह आएगी, आपकी परसेंटेज स्कोर आएगा, तो आपको लग जाएगा कि हाँ और तैयारी की आवश्यकता है। कुछ को लगेगा कि भाई मार्क्स अच्छे आ रहे हैं, तो मतलब आपको ये लग जाएगा कि हाँ इसको सस्टेन बनाए रखने की आवश्यकता है। मार्क्स कम आ रहे हैं तो उसको ठीक करने की आवश्यकता है, क्योंकि समय रहते सुधार हो जाता है। TEST SERIES में एक अच्छी प्रैक्टिस हो जाती है, तो इसलिए करनी चाहिए आपको। क्या TEST SERIES में प्रश्न द्विभाषी होंगे, बाइलिंगुअल नहीं होंगे? इसमें केवल हमने हिंदी भाषा ही रखी है और इसमें इंग्लिश वर्जन नहीं होगा, मैं बहुत स्पष्ट कह देता हूँ आपको। इसके अलावा देखिए, आपके पास अगर HELPLINE की मैं बात करूँ तो ये HELPLINE नंबर है अपने nine four six one eight two six one six one. अगर कॉल नहीं हो पाता है तो आप यहाँ पे है वो मैसेज कर देना, व्हाट्सएप पे मैसेज छोड़ देना, टीम आपसे संपर्क कर लेगी। रजिस्ट्रेशन एक ही जगह होगा और आपका ये HELPLINE पे ही होगा। ऑफलाइन के लिए रजिस्ट्रेशन कैसे करावें? रजिस्ट्रेशन ऑफलाइन एवं ऑनलाइन दोनों करने की सुविधा रहेगी। ऑनलाइन आप इस नंबर पे कॉल करके, ऑफलाइन आप सेंटर पे जाके करवा सकते हैं। मतलब जो हमने ये सेंटर बताए हैं, ये सेंटर जी, इन सेंटर्स पे आप जाके भी करवा सकते हैं और फ़ोन पे करवाना चाहें आप तो फिर अपने ये HELPLINE नंबर है nine four six one eight two six one six one पे करवा सकते हैं, ठीक है। और ऑफलाइन सेंटर पे जाके करवा सकते हैं। ऑफलाइन सेंटर पे दस बजे से लेके दो बजे तक का टाइम रहेगा। मुझे लगता है आपको ऑनलाइन ही करवा देना चाहिए ताकि ऑफलाइन पे फालतू आपका टाइम ख़राब होगा आने जाने का। रजिस्ट्रेशन की अंतिम डेट हमने पाँच नवंबर रखी है अगले महीने की। आज तीन तारीख है तो अगली पाँच तारीख रखी है ताकि एक महीने में आप आराम से अपना माइंड सेट तय कर लो, सारा कुछ मार्केट का देख लो। पाँच नवंबर तक रजिस्ट्रेशन आवश्यक रूप से करवा देना, नहीं तो क्या होगा कि जैसे सूरतगढ़ है तो वहाँ हम पेपर काउंट करके भेजते हैं, अगर रजिस्ट्रेशन नहीं होता है तो फिर वहाँ नंबर ऑफ पेपर कम पड़ जाएँगे और आप सीधे वहाँ जाते हैं तो फिर वहाँ पे आपको दिक्कत आ सकती है कि कितने करें, कैसे करें। वहाँ उनको प्रिंट करने में बहुत दिक्कत आती है क्योंकि पेपर हम यहाँ से भेजेंगे प्रिंट करके। तो कृपया जो भी इच्छुक है पाँच नवंबर तक ये सारी चीज़ें हैं वहाँ पे भेज दें, आप याद करके भेज दें, ठीक है। अब इसमें रही बात शुल्क वगैरह की, तो इसमें शायद बताई नहीं है, मैं बता देता हूँ आपको। शुल्क का <clears throat> शुल्क रहेगा आपके इसमें ऑफलाइन का जो शुल्क हमने रखा है बहुत ही लिमिटेड शुल्क रखा है, बहुत अधिक शुल्क नहीं रखा है इसमें। दो हज़ार रुपये है इसमें, तो दो हज़ार रुपये का ऑफलाइन का शुल्क रखा है। और फिर भी आप इस HELPLINE पे बात करके और क्लियर कर लेना। और ऑनलाइन का शुल्क है वो महज ग्यारह सौ रुपये रखा है। तो ऑनलाइन आपके केवल HISTORY POINT application पे ही अवेलेबल होगी और कहीं अवेलेबल नहीं होगी। और ऑफलाइन जो है वो चार सेंटर पे है। और चार सेंटर कौन-कौन से हैं वो आपके मैं फिर बता देता हूँ। बाड़मेर में सक्सेस पॉइंट अपना सेंटर, जयपुर में संस्कृति इंटरनेशनल स्कूल है छिपरा रोड पे और रिद्धि सिद्धि सर्किल के पास में, सूरतगढ़ में agree hub jet institute Bishnoi मंदिर के पीछे गुरु डीजे के पास में है, और जोधपुर में the future plus classes है समराथल टावर मांझी का था पावटा में है। ठीक है, तो इन चार जगहों पे आप ऑफलाइन वहाँ जाके भी करवा सकते हैं। और फ़ोन पे आपका अपना जो HISTORY POINT का HELPLINE है इस पे आप है वो nine four six one eight two six one six one WhatsApp कर देना। कॉल पे बात हो जाती है तो कॉल पे ठीक है, नहीं तो व्हाट्सएप करके बात कर लेना। और इसका पूरा जो टेस्ट शेड्यूल है, ब्रोशर है, वो पूरा का पूरा मैं Telegram पे भी डाल रहा हूँ। और HISTORY POINT पे अभी कोर्स क्रिएट है, आप उसको वहाँ ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ से भी शेड्यूल को, टेस्ट का शेड्यूल जो है ना कि किस तारीख को कौन सा टेस्ट होगा, वो सारा का सारा मैं Telegram पे भी डाल रहा हूँ और उस पर अपने एप्लीकेशन पे भी डाल रहा हूँ। आप उस शेड्यूल को प्रिंट कर लेना और उसके अनुसार अपनी तैयारी अभी से शुरू कर दो, ताकि 10 नवंबर से जो TEST SERIES होगी उसमें आपके मार्क्स है वो अच्छे आएँ। और इन चार टेस्ट सेंटर पे आ, आपके मई तक जो होंगे उसमें एक एक बार मैं ज़रूर आऊँगा। एक बाड़मेर में तो मैं यहाँ बैठा ही हूँ, एक बार बीच में सूरतगढ़ भी आऊँगा, एक बार जयपुर आऊँगा और एक बार जोधपुर आऊँगा। कब आऊँगा उसकी सूचना है वो देते रहेंगे हम। जैसे ही कहीं टाइम मैनेज होगा हम आराम से आएँगे, वहाँ पे आपसे मुखातिब भी होंगे, आपको प्रॉपर आपसे बात करके भी आएँगे हम। तो एक एक बार मैं पूरा प्रयास करूँगा कि अधिक आऊँ, लेकिन एक एक बार मैं ज़रूर आऊँगा। और आपको कोई भी दिक्कत आती है तो अपने इस नंबर पे आप डाल देना, अपने HISTORY POINT के एप्लीकेशन पे आप मैसेज डाल देना मुझे। कोई भी दिक्कत आती है तो हम उसका डेफिनेटली हाथों हाथ समाधान करेंगे और बढ़िया तरीके से टेस्ट देना। और भी आपका कोई सुझाव हो इससे संबंधित कि सर इसमें ये चीज़ और होनी चाहिए, तो आप मुझे HISTORY POINT का जो अपना एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन के मैसेज बॉक्स में जाके एक मैसेज कर देना कि सर इसमें ये सजेशन है हमारा कि आप ये और करें। तो अभी हमारे पास में 10 नवंबर का टाइम है, 5 नवंबर तक का, तो हम उसमें डेफिनेटली सुझाव आपके गौर करेंगे और उसमें जो भी कुछ अनुकूल परिवर्तन करना होगा तो हम डेफिनेटली करेंगे। आपके सुझाव जो है सादर आमंत्रित हैं और मुझे विश्वास है कि आप जुड़ेंगे और हम 18 मई तक दो से तीन बार है वो History का सिलेबस अच्छे से करेंगे। इस समय तो कोई भर्ती नहीं है। फिर आगे हम इतिहास 3.0 TEST SERIES करेंगे जो जून से आगे परीक्षा तक चलती रहेगी। ठीक है, उम्मीद है कि मैंने आपकी सारी क्वारीज क्लियर कर ली है। इसके बावजूद भी कोई डाउट रहता है तो आप मैसेज बॉक्स में डाल देना, एप्लीकेशन के मैसेज बॉक्स में डाल देना, या फिर इस HELPLINE के मैसेज बॉक्स में डाल देना, जहां भी है मेरे तक मैसेज पहुंचा देना। आपको मैंने माध्यम बता दिए हैं, हम समाधान करेंगे और सुझाव भी हैं तब भी आप भेज देना कि हम सुझाव उसको गौर करेंगे और उसका समाधान करेंगे। ठीक है, आपने पूरी बात सुनी और उम्मीद करता हूं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा TEST SERIES से जुड़ेंगे और अपनी तैयारी को अच्छे से धार देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद विद्यार्थियों, अच्छे रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते रहिए और साथ में अभ्यास भी करते रहिए।